राधे राधे मित्रों, मैं ज्योति सिंह आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Kanha ladies care में। मित्रों, अपने इस video में मैं आपको pregnancy के दौरान muh ka swad kadva क्यों हो जाता है या फिर अजीब क्यों हो जाता है ये बताने वाली हूँ। क्या ऐसा होना नॉर्मल है और मुंह कड़वा होने की इस प्रॉब्लम से कैसे रिलीफ पा सकती हैं, ये सारी डिटेल्स आपको इस video में मिल जाएंगी। तो video को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोज आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए video शुरू करते हैं। pregnancy का टाइम हम सारी फीमेल्स की लाइफ में सबसे टफ और स्पेशल टाइम होता है। इस दौरान एक लेडी को कंप्लीट होने का एहसास होता है। माँ बनने की खुशी और एक्साइटमेंट हर प्रेग्नेंट लेडी में अलग-अलग होती है। pregnancy कंसीव होने के बाद से डिलीवरी तक का टाइम काफ़ी मुश्किलों से भरा होता है। pregnancy के दौरान लेडीज़ की बॉडी में कई तरह के हार्मोनल चेंज होते हैं, जिसकी वजह से हरासमेंट फील होना, चक्कर आना, उल्टी, muh ka swad kadva हो जाना या फिर अजीब लगना, हाथ पैर में स्वेलिंग आना, ये सारी प्रॉब्लम्स होने लगती है। लमसम 90% लेडीज़ को pregnancy के दौरान muh ka swad kadva होने की प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। इस प्रॉब्लम को डिस्गेसिया कहते हैं। इस कंडीशन में कई सारी लेडीज़ के मुंह का टेस्ट मेटल जैसा हो जाता है। हेल्थ एक्सपर्ट का मानना है कि pregnancy में मुंह का टेस्ट चेंज होना एक कॉमन प्रॉब्लम है, इसलिए इसे लेकर प्रेग्नेंट लेडी को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं। pregnancy के स्टार्टिंग के तीन महीनों में मुंह कड़वा होने की वजह से किसी भी खाने में टेस्ट नहीं आता, यहाँ तक कि कई बार खाने की चीज़ों से ख़राब स्मेल आने लगती है, जिसकी वजह से ठीक से खाया भी नहीं जाता। ये सिचुएशन pregnancy के स्टार्टिंग के तीन महीने बीतने के बाद अपने आप ठीक हो जाती है। हेल्थ एक्सपर्ट्स का मानना है कि pregnancy के दौरान कुछ लेडीज़ में एस्ट्रोजन लेवल में चेंज आता है। ये हार्मोन आपके टेस्ट बड्स यानी कि स्वाद ग्रंथियों पर इफेक्ट डालता है, जिससे मुंह का टेस्ट चेंज हो जाता है। pregnancy के दौरान ली जाने वाली मेडिसिन्स भी आपके मुंह का टेस्ट चेंज कर देती हैं। इसके अलावा pregnancy में कम पानी पीने से भी muh ka swad kadva हो जाता है। muh का टेस्ट ख़राब होने की प्रॉब्लम टाइम के साथ अपने आप ही ठीक हो जाती है। लेकिन हाँ, अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो कुछ टिप्स आपके लिए जिनको फॉलो करके आप इस प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकती हैं।
सबसे पहले तो आपको pregnancy में पानी, जूस, छाछ वगैरह खूब पीना चाहिए। इसके साथ ही आपको pregnancy में खट्टे फल जैसे नींबू, संतरा और कच्चा आम जैसी चीज़ें थोड़ा बहुत खानी चाहिए। इससे आपके मुंह का टेस्ट ठीक हो सकता है, क्योंकि खट्टी चीज़ें खाने से मुंह में लार ज़्यादा बनता है और मुंह का कड़वापन दूर होता है। ओरल हाइजीन का प्रॉपर ख्याल रखिए, अपने दांतों को रेगुलरली साफ़ कीजिए, दिन में भी बीच बीच में कुल्ला करती रहिए। इसके अलावा बड़ी इलायची पीसकर शहद में मिलाकर खाने से बेटर फील होता है। आप चाहें तो सौंफ और मिश्री भी खा सकती हैं, इससे भी आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। मित्रों, I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर कीजिए। मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही यूजफुल वीडियोज आप तक पहुंचते रहें। धन्यवाद।